स्वागत आप सभी का एक बार फिर। आप देख रहे हैं Kahani Kursi Ki. और अब एक बात ऐसे विवाद की जो बहुत शर्मनाक विवाद है और सबसे जो ज्यादा इस मामले में दुख देने वाली बात की, इस विवाद के दोनों किरदार महिलाएं हैं। कंगना रनौत को भारतीय जनता पार्टी ने हिमाचल की मंडी सीट से लोकसभा का टिकट दिया। होली का दिन था और होली के दिन कांग्रेस पार्टी की जो प्रवक्ता हैं और उनकी social media team social media को भी देखती हैं कांग्रेस पार्टी के लिए, सुप्रिया श्रीनेत, उनके इंस्टाग्राम के अकाउंट से कंगना रनौत की एक तस्वीर लगा करके उसके नीचे एक पोस्ट किया गया और लिखा गया कि क्या भाव चल रहा है मंडी में, कोई बताएगा क्या मंडी। अब यही शब्द जो है इसी पर आ, सारा हंगामा हुआ। अब ये जब जैसे ये पोस्ट सामने आया इसके बाद हंगामा मचना शुरू हो गया। आ, सारे दूसरे सोशल सोशल मीडिया पर भी इसकी चर्चा होने लगी और उसके बाद आ, काफी देर के बाद जाकर के तब तक ये ये जो तस्वीर थी और उनका जो ये स्टेटमेंट था जो नीचे लिखा हुआ था, और ये बात सही है कि वो जहां से जिस हैंडल से इंस्टाग्राम से वो आ, बात लिखी गई थी वो बिल्कुल ठीक हैंडल था, सुप्रिया श्रीनेत का ही हैंडल था। ये वायरल हो गया हर जगह पर, सब जगह, फोन पर भी हर जगह पहुंच गया। और उसके बाद काफी देर के बाद फिर सुप्रिया श्रीनेत सामने आई जब बहुत ज्यादा किरकिरी होने लगी और सुप्रिया श्रीनेत ने एक वीडियो जारी किया और उसमें उन्होंने कहा कि ऐसा ऐसा मुझे पता चला है और वो पोस्ट मैंने डिलीट कर दिया है, लेकिन ये पोस्ट मैंने नहीं किया है, मेरा सोशल मीडिया मेरी टीम हैंडल करती है और ये कोई इसका एक्सेस कई लोगों के पास है और हम मैं ये पता लगा रही हूं कि ये अब ये पोस्ट जो है ये आपत्तिजनक पोस्ट किसने किया। तो उन्होंने खुद कहा कि पोस्ट बहुत आपत्तिजनक है, बहुत भद्दा पोस्ट है, लेकिन जो भी लोग मुझे जानते हैं वो जानते हैं कि मैं किसी महिला के बारे में ऐसा कभी कुछ कह ही नहीं सकती और मैं इसकी जांच में जुटी हुई हूं। ये बात सुप्रिया श्रीनेत ने कही, लेकिन बीजेपी ने इसको एक बहुत बड़ा मुद्दा बनाया है और ये कहा जा रहा है कि सुप्रिया श्रीनेत जब ये खुद मान रही हैं कि वो अकाउंट उनका है तो किसने आखिर उनके अकाउंट से ये पोस्ट कर दिया। दूसरा सवाल, ये बहुत देर में जाकर के सुप्रिया श्रीनेत ने इस पर रिएक्ट किया, तब तक क्या उनको पता नहीं चला? सोशल मीडिया के नोटिफिकेशंस आते हैं किस किसी भी पोस्ट पर, क्या उनको कोई नोटिफिकेशन नहीं आ रहा था? ये चारों तरफ जो है सोशल मीडिया पर इसको लेकर हंगामा मचा हुआ था, लोग लोग जो है रिपोर्ट कर रहे थे कि ये ऐसा कैसे सुप्रिया श्रीनेत कह सकती हैं, तो उनको इसके बारे में पता कैसे नहीं चला इतनी देर तक, ये सवाल भी पूछे जा रहे हैं। और दूसरा, अगर कोई और था तो उस पर क्या एक्शन हुआ है और क्या सुप्रिया श्रीनेत पर कोई एक्शन होगा पार्टी लेगी, ये सारे सवाल हमारे सामने हैं। कंगना रनौत ने फिर इस पर रिएक्ट किया। पहले तो उन्होंने सोशल मीडिया पर ही रिएक्ट किया और सोशल मीडिया पर कंगना रनौत ने आकर के लिखा कि मैं पिछले बहुत अरसे से फिल्म इंडस्ट्री में हूं, मैंने बहुत सारी फिल्में की हैं, तरह तरह के किरदार किए हैं, मैंने एक सेक्स वर्कर का किरदार भी किया है, लेकिन मैं ये कहना चाहती हूं कि महिला चाहे वो किसी भी प्रोफेशन में हो या कोई गृहिणी क्यों ना हो, उसकी डिग्निटी के खिलाफ कभी कुछ कुछ नहीं कहना चाहिए, उसकी डिग्निटी को इंटैक्ट रखना चाहिए, मर्यादा बनाए रखी जानी चाहिए। उन्होंने केवल इतना सोशल मीडिया पर कहा और फिर उनका आज एक स्टेटमेंट और आया। तो पहले आप कंगना रनौत का स्टेटमेंट सुनिए, फिर मैं आपको जो सफाई दी थी सुप्रिया श्रीनेत की ने वो मैं आपको दिखाऊंगा।
अभिनेत्री हूँ और अभिनेत्री होने के कारण या जो भी किसी भी महिला का कोई भी, चाहे उनका व्यवसाय हो, कोई भी उनका काम हो, पेशा हो, हर महिला, चाहे वो टीचर हो, चाहे वो एक्ट्रेस हो, चाहे वो जर्नलिस्ट हो, चाहे वो राजनीतिज्ञ हो या वो चाहे सेक्स वर्कर हो, और किसी भी महिला को अपमानित करना, उसके I mean you know sexualise करना, और ख़ासकर सबसे ज़्यादा जो मुझे दुख हुआ है, सबसे ज़्यादा जो मुझे दुख हुआ है वो जो मंडी जिसे छोटा काशी कहा जाता है, पूरे विश्व में छोटे काशी के नाम से प्रसिद्ध है, जहाँ पे ऋषि पराशर से लेकर ऋषि मार्कंडेय जी ने तपस्या की है, उसके बारे में इतनी भद्दी टिप्पणी, तो हम सब मंडी वासी जो हैं वो बहुत ही कष्ट हमें हुआ है इस चीज़।
मेरे फेसबुक और इंस्टाग्राम अकाउंट का एक्सेस कई लोगों के पास है। उसमें से किसी एक व्यक्ति ने आज एक बेहद घृणित और आपत्तिजनक पोस्ट की। मुझे जैसे ही पता चला, मैंने सर्वप्रथम उस पोस्ट को डिलीट किया, क्योंकि जो कोई भी मुझे जानता है वो अच्छी तरह से जानता है कि मैं कभी भी किसी भी महिला के खिलाफ व्यक्तिगत भद्दी और भोंदी टिप्पणी कर ही नहीं सकती हूं। मैं इसकी घोर विरोधी हूं। फिर मैंने जानना चाहा कि आखिर ये कैसे हुआ। तब पता चला कि ट्विटर पर मेरा नाम का दुरुपयोग करके एक पैरोडी अकाउंट चलाया जा रहा है, सुप्रिया पैरोडी के नाम से। वहीं पर यह ऑब्जेक्शनेबल पोस्ट हुआ और वहीं से किसी ने कॉपी पेस्ट करके मेरे फेसबुक और इंस्टा पे डाला। मैं ये पूरी तरह से जानने में जुटी हूं कि जिन लोगों के पास एक्सेस था उनमें से किसने यह घृणित काम किया। साथ ही मैंने इस पैरोडी अकाउंट को भी ट्विटर को रिपोर्ट किया, क्योंकि यह पहली बार नहीं हुआ है।
अब देखिए, कुछ जानकारी हमें भी मिली है, उस जानकारी के मुताबिक सुप्रिया श्रीनेत का जो ये हैंडल है, जो अकाउंट है, ये वाकई कई लोगों के पास इसका एक्सेस है, शायद पाँच छः लोग ऐसे हैं और ये कोई असाधारण बात नहीं है। किसी भी बड़ी पार्टी के अंदर या जो लोग जो हैं सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा एक्टिव होते हैं, कई बार वो अपनी एक्सेस और लोगों को देते हैं, उनके बिहाफ पर पोस्ट किया जाता है। लेकिन इसकी जो फाइनल अथॉरिटी है वो खुद वही व्यक्ति है जो जिसका वो अकाउंट है। मतलब ऐसा नहीं है कि मैंने किसी को कह रखा है कि भाई पोस्ट कर दिया करो कुछ मामले में, खासकर पॉलिटिशियंस जो हैं कई मामलों पर टिप्पणी करते हैं, लेकिन आफ्टर ऑल आपका अपना अकाउंट है तो आप लोग खुद भी तो चेक करते होंगे ना कि भाई फाइनल क्या जा रहा है, कोई तो मुझे बताएगा ना मेरे नाम से क्या पोस्ट किया जा रहा है, मैं किसी पर इतना तो नहीं अंधा विश्वास कर सकता हूं। तो बात सही है कि इसकी फाइनल रिस्पॉन्सिबिलिटी सुप्रिया सुप्रिया श्रीनेत के ऊपर लाया करती है। सुप्रिया श्रीनेत ये कह रही हैं कि मैं पता लगा रही हूं कि किसने ये किया। अब देखना होगा कि आगे वो उस पर क्या उन, उन, उस व्यक्ति पर क्या एक्शन होता है और सुप्रिया श्रीनेत इसके लिए कितनी लायबल है, इस पर हम लोग अभी बात करते हैं। बताइए, सुप्रिया श्रीनेत कह रही हैं कि मैंने तो ढूंढ मैं ढूंढ रही हूं किसने किया ऐसा।
ये ढूंढ नहीं क्या मतलब कुछ चोरी वोरी हो गया है कि ढूंढ नहीं है? तमाशा बना रखा है इस महिला ने।
अरे भाई, अगर सोशल मीडिया के आप हेड हैं तो आपकी ज़िम्मेदारी होगी कि नीचे जो हैंडल चल रहे हैं उसको भी आप ठीक रखें। आपके अपने हैंडल का आपको पता नहीं। और पहले कहा कि हमारा हैक हो गया, तो हैक होना तो समझ में आता है, किसी का भी अकाउंट हैक हो सकता है, किसी का भी। और चूँकि मेरा खुद एक फेसबुक पेज हैक हुआ है, आज तक मैं उसको वापस नहीं ले पाया, लेकिन जिसने लिया वो लिया, वो अपना काम कर रहा है। टारगेट उस पर किसको किया जाता है? क्या हैक करके कोई कंगना रनौत पर इस तरह से टारगेट करेगा? तो पॉलिटिकल मोटिव समझ में आता है। फिर उसी वक्त पॉलिटिकल मोटिव जो गुजरात कांग्रेस के एक नेता हैं उनके हैंडल से हो जाता है। फिर उसी वक्त एक जो पूर्व पत्रकार रही और अब कांग्रेस के लिए काम करती हैं मृणाल पांडे, उनके हैंडल से आ जाता है। उसी वक्त कांग्रेस मीडिया, कांग्रेस के IT cell से जुड़ी हुए सोशल मीडिया के लिए काम करते हुए कम से कम 10 खाते तो मैंने चिन्हित किए। सी ठीक उसी वक्त मंडी कोटन कोट क्या भाव चल रहा है, यूँ ही तो नहीं कर दिया होगा, इसको किया गया। और सुप्रिया श्रीनेत का तर्क कितना भौंडा है, कितना आधारहीन है, जरा आप लोग ध्यान से सुनिएगा बारंबार। वो क्या कह रही है? वो कह रही है कि मेरा खाता कई लोगों के पास होता है। अब एक महुआ मोइत्रा इस देश में है और एक है सुप्रिया श्रीनेत, जो अपने कॉन्फिडेंशियल कॉन्फिडेंशियल जो पासवर्ड है उसको ऐसे चौराहे चौराहे बांटते फिरती हैं। वो दुबई तक दे आई थी, इनका भी ऐसे पासवर्ड अलग अलग जगह जाता है। अब अगर ऐसे लोग राहुल गांधी का सोशल मीडिया आगे बढ़ा रहे हैं तो ईश्वर कहां ले जाएगा भगवान जाने। उसके बाद क्या कहती है वो, उन लोगों में से किसी ने किया कैसे, अपने से नहीं किया है, वो कोई एक पैरोडी अकाउंट चलता था सुप्रिया पैरोडी, उस पर वो कंटेंट उनको मिला। अब आप ये भी सोचिए, सुप्रिया श्रीनेत का अपना पर्सनल अकाउंट चलाने वाला जो व्यक्ति है वो पैरोडी अकाउंट से उठा लेता है कंटेंट। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब यह है सोशल मीडिया में, सोशल मीडिया के हेड सुप्रिया श्रीनेत ने तय किया, कंगना रनौत को निशाना बनाया, पूरे अपने जितने सोशल मीडिया की टीम थी उसको एक्टिव किया, पैरोडी अकाउंट पर सबसे पहले वो डाला गया, वहाँ से वो यहाँ डाला गया। जब पूरे में बात फैल गई तो उसको अब हैक हो गया या हमारा पासवर्ड किसी और के पास था ये कहा गया। लेकिन ये शर्मनाक है, घृणित है। मैं इसलिए माफी मांग रहा हूँ कि सुप्रिया श्रीनेत और मृणाल पांडे ये दोनों पूर्व में पत्रकार रही, ये बहुत जरूरी है जानना।
नहीं देखिए, एक्सेस तो त्रिपाठी जी, एक्सेस तो हो सकता है किसी और के पास, इसमें तो कोई बड़ी बात नहीं है।
नहीं नहीं नहीं, मैं आपको फिर बताऊँ, ये जानना जरूरी है सबको, क्योंकि मैं भी ढेर सारे लोगों को जानता हूँ।
हाँ, और ये कोई पार्लियामेंट का एक्सेस नहीं था ना।
नेता जो नेता जो होते हैं हाँ। वो अपने सोशल मीडिया खाते का एक्सेस किसी एक व्यक्ति को दे देते हैं, लेकिन वो भी जो व्यक्ति है, जो आपने अभी शब्द कहा ना कि कुछ भी पोस्ट करना है तो वो पहले पूछेगा।
हाँ, ये बात ठीक है, ये बात ठीक है।
ये कोई पार्टी का ग्राफिक्स नहीं था, ये कोई राहुल गांधी की कैंपेन नहीं थी, ये कोई मीम नहीं था, ये सीधे सीधे टारगेट करके जो टिकट अनाउंस किया गया है, ये योजनाबद्ध तरीके से कंगना रनौत पर हमला था। ये जिसको हम बार बार कहते हैं ना, जो राहुल गांधी ने मुंबई में बोल दिया था तो बाद में कहा, उसकी भी बड़ी सफाई दी गई थी कि हिंदू धर्म में एक शक्ति है, हम शक्ति के विरुद्ध लड़ रहे हैं। ये सीधे सीधे मातृशक्ति पर हमला है, महिलाओं को गलत नजर से ये देखेगा।
तो आप, आप क्या कहना, आप कह रहे, आप कह रहे सुप्रिया श्रीनेत ने किया, जब पता हंगामा हो गया, जब हंगामा हो गया तो उन्होंने सफाई दी।
शत प्रतिशत इसमें इसमें सफाई उनकी और साफ कर दे रही है। ये जैसे कहते हैं ना, जैसे हम साबित नहीं कर सकते कि उन्होंने किया, वैसे ही वो भी साबित नहीं कर सकती कि किसी और ने किया है।
ये दरअसल सीधे सीधे उन्होंने तय करके ये पूरा माहौल खड़ा किया। और अगर आप ध्यान से देखें, सुप्रिया कहती हैं कि हमको जानने वाले जानते हैं, कोई भी मैं महिलाओं पर टिप्पणी नहीं कर सकती। खैर टीवी पे जो उनको बोलते सुनते होंगे वो जानते होंगे कि वो क्या क्या कर सकते हैं, क्या बोल सकते हैं। लेकिन जिस तरह की कैंपेन पिछले कुछ समय में कांग्रेस के IT cell के जरिए चलती है, और आप इस कैंपेन को देख लीजिए, आपको लगेगा कि ये योजनाबद्ध है।
लेकिन वो इसको डिफेंड थोड़ी कर रही है। उन्होंने तो ये कहा ना कि गलत ही हुआ है, बहुत भद्दी टिप्पणी है, खराब खराब टिप्पणी है।
माफी मांगनी चाहिए थी ना, माफी मांगनी चाहिए थी। पहला शब्द होना चाहिए था मेरे खाते से हुआ, मैं माफी मांगती हूं, मैं जिम्मेदार को खोजूंगी, मैं जा रही हूं पार्लियामेंट स्ट्रीट पुलिस थाने जा रही हूं, एफआईआर कराऊंगी और देखूंगी कि वो कौन है। और जिसको पासवर्ड दिया था वो पांच लोगों को कहती कि पुलिस को दे रही हूं, ये बताएंगे कि कौन सा वाला किया था। किया क्या उन्होंने? नहीं किया ना।
अच्छा, विजय लक्ष्मी जुड़ गई हमारे साथ। कांग्रेस पार्टी की, आ, आ, सारी खबरें जो हैं वो आप तक पहुंचाती रहती हैं। विजय, क्या है मामला इस सारे प्रकरण का? सुप्रिया श्रीनेत का अकाउंट का एक्सेस वाकई और लोगों के पास रहता है, किसी और ने पोस्ट किया था, क्या पता लगा किसने किया था?
देखिए, जहां तक कांग्रेस के इंटर्नल इंटरनल सिस्टम की बात है तो सुप्रिया श्रीनेत के अकाउंट का एक्सेस है, उनकी टीम के कुछ लोगों के पास उनके अकाउंट का एक्सेस है। और अक्सर ऐसा होता है कि कोई ट्वीट ड्राफ्ट किया जाता है, फिर वो दो से तीन लेवल पर वेट होता है, फाइनली जो है वो उसको फिर किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर जो है वो डाल दिया जाता है। अब ऐसा बताया जा रहा है कि जो टीम वेट करती है उसमें से एक व्यक्ति हैं जो सारा कंटेंट जो है वेट करते हैं कांग्रेस के सोशल मीडिया प्रोफाइल का, उन्होंने ही उनके लेवल पर वेटिंग के बाद ही ये जो पोस्ट है ये इंस्टा पर डाला गया। अब इस तरह की खबरें कांग्रेस सूत्रों से आ रही है। हालांकि अभी किसी तरह का कोई कार्रवाई तो कांग्रेस ने नहीं की है, लेकिन ये बात है कि कांग्रेस में और सोशल मीडिया में एक दो लोग हैं जिनके पास सुप्रिया श्रीनेत के अकाउंट का एक्सेस है या जो उनके बिहाफ पर उनके इंस्टा पर या तमाम सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर पोस्ट करते हैं। उस व्यक्ति को आइडेंटिफाई ज़रूर कर लिया है कांग्रेस पार्टी ने, लेकिन किस तरह की कार्रवाई की जाएगी आ, आ, ऐसा सूत्र बता रहे हैं, वो देखना होगा। लेकिन इंटरनल प्रोसेस में किसी को आइडेंटिफाई करना बहुत मुश्किल काम नहीं है, तो वो ज़रूर आइडेंटिफिकेशन हो गया होगा। लेकिन क्या कांग्रेस पार्टी कोई कार्रवाई करेगी या किस तरह का आगे इसको लेकर लेगी, वो अभी एक क्वेश्चन मार्क बना हुआ।
क्यों नहीं? नहीं नहीं, ये तो विजय जो आप कह रही हैं कि भाई उस जिसने किया, अगर किसी और ने किया है तो उसको उसकी पहचान तो हो गई होगी निश्चित तौर पर, तो कांग्रेस क्यों नहीं कार्रवाई करेगी, उस पर एक सवाल ये किया। और दूसरा सवाल मेरा आपसे ये था, जो भी तरीका होता है इन नेताओं का अपने अकाउंट से कुछ पोस्ट करने का, आपने कहा कि एक टीम करती है, वो, वो वेट करती है कि ये जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए, जिसका अकाउंट है वो भी फाइनल फाइनली देखता है कि नहीं देखता पोस्ट होने से पहले?
अब बिल्कुल सौरभ, अब जो क्योंकि कई सारे नेता हैं जिनसे हमारी बात होती है जो कहते हैं कि हमारी पीआर टीम देखती है या हमारी टीम है, लेकिन बड़े विश्वास पात्र लोगों को ही नेता जनरली अपने अकाउंट का एक्सेस देते हैं। ऐसा नहीं है कि किसी को भी एक्सेस मिल जाए और अगर कोई टीम है तो उसमें जो सेकंड इन कमांड होता है उस टीम का, मान लीजिए ट्विटर की कोई टीम है तो उसमें जो सेकंड इन कमांड है उसके पास जिम्मेदारी होती है कि वो पूरा कंटेंट देखे, उसको वेट करे और फिर फाइनली एक अप्रूवल तो जिसका अकाउंट है उससे लिया ही जाता है किसी भी पोस्ट को ट्वीट करने से पहले या डालने से पहले। अब इस केस में सुप्रिया कह रही है कि उनसे अप्रूवल नहीं लिया गया, उनको बताया नहीं गया। हालांकि प्रक्रिया ये होती है कि वेट किया जाता है और फिर उसके बाद जिसका अकाउंट है उससे वेट कराने के बाद अकाउंट को पोस्ट किया जाता है।
हम्म।
लेकिन क्या अब जिस तरह की बात सुप्रिया कह रही है कि उन्हें नहीं पता था, उनका एक्सेस किसी के पास था, बड़ा ही घृणित ट्वीट उनके पोस्ट से किया गया और वो इसका पता लगाएंगी और फिर आगे की कार्रवाई करेंगी। अब इस केस में क्या वाकई में ऐसा हुआ कि सुप्रिया श्रीनेत से कोई अप्रूवल नहीं लिया गया और जो टीम का कंटेंट देख रहे थे उन्हीं लोगों ने अपनी स्वेच्छा से ये कंटेंट उनके इंस्टा पोस्ट पर डाल दिया? ये सब सवाल हैं जिनके जवाब जो हैं अभी फिलहाल तो देना बड़ा मुश्किल है, आ, क्योंकि अभी तो यही कहा जा रहा है कि एक्सेस था और उन्होंने स्वतः ये आ, फैसला ले लिया कि ये इंस्टा पर पोस्ट डाल देना चाहिए।
ठीक है, ठीक है विजय।
और सुप्रिया श्रीनेत तक ये
लेकिन विजय, जैसा आपने बताया कि इंटरनल प्रोसेस के अंदर ऐसे आदमी को पकड़ना बहुत कोई मुश्किल काम नहीं है। कितने लोग होंगे जिनके पास एक्सेस होगा? एक दो लोग होंगे, दो चार लोग होंगे, लेकिन उसके बाद जो है कार्रवाई अभी तक क्यों नहीं हुई है, क्यों नहीं बताया गया कि वो व्यक्ति कौन है, यह सवाल जरूर है।
एक एक लाइन से जोड़ दूं, मुझको लगता है जो गलती हो गई, होना था इसको किसी और अकाउंट पे जाना था, ये जाना था, ये कैंपेन चलानी थी, कंगना रनौत को निशाना बनाना था कांग्रेस आईटीसी को, लेकिन वो चली गई सुप्रिया श्रीनेत पे, ये मान सकता हूं मैं। इसके अलावा और कोई वजह नहीं है कि आप जो लोग करने वाले हैं उन्होंने बाकायदा ये बनाया है, उसको फोटो लगाई है, जानबूझ के एक दूसरी फोटो लगाई है जिससे कि कुछ आने पर बचाव किया जा सके, और जानबूझ के उस तरह से लिखा गया कि हम उसका जवाब भी दे सके, यानी दूसरा कोई उससे ज्यादा उस पर लिखे, जो सोशल मीडिया को ट्रेंड कराने का तरीका होता है।
राहुल जी,
देखिए, बहुत ही ख़राब बात है और वैसे भी वहाँ पर इन चीज़ों को हिमाचल में और ख़ासतौर से मंडी में बहुत ही बुरा माना जाएगा कि इस तरह का आपने कोई कमेंट किया। वहाँ पे महिलाओं का बड़ा आदर किया जाता है पूरे इलाके में, और ऐसा अगर आप कमेंट करेंगे किसी के ऊपर या ऐसा कुछ लिखेंगे तो मेरे ख्याल से कांग्रेस के लिए बड़ी मुश्किल है। और कांग्रेस को इस वक्त कॉन्सेंट्रेट करना चाहिए कि मंडी में वो आखिर ये कंगना रनौत के खिलाफ किसे उतारेंगे, वो मुश्किलें हैं। प्रतिभा सिंह जो है पहले से मना करती आ रही हैं कि मैं नहीं लड़ना चाहती हूँ। प्रतिभा सिंह का इलाका है, उनके जो हस्बैंड हैं उनका राजा वीरभद्र का इलाका है।
हम्म,
मुझे लगता है कि उनको उस पर कॉन्सेंट्रेट करना चाहिए।
और क्या आप मान सकते हैं सुप्रिया श्रीनेत को नहीं मालूम था कि ये पोस्ट किसने किया?
ऐसा हो ही नहीं सकता। देखिए, अगर मुझे अपने हैंडल से कोई पोस्ट करना है तो मैं ऐसे ही जाने दूंगा क्या? मैं बाकायदा वेट होती है और बाकायदा परमिशन ली जाती है हर जो है ट्वीट से पहले कि या पोस्ट से पहले कि ये ठीक है या नहीं है।
मतलब वो झूठ बोल रही है।
तो मुझे नहीं लगता कि ये गलत चीज़ें हैं कि आपको कह देना कि अच्छा आप किसी ने कर दिया, ऐसे किसी ने कैसे कर दिया। आप सारी पोस्ट जो है चेक करते हैं, ये आपके ऊपर आता है कि अगर आपका कोई हैंडल है या आपका कोई अकाउंट है तो उसमें क्या जा रहा है, ये तो आपकी जिम्मेदारी हो जाती है और लीगली भी आपकी जिम्मेदारी है, अदरवाइज मतलब सोशली भी आपकी।
कैसे किसी को नहीं पता लगेगा कि टिप्पणी इतनी भद्दी है, इतनी ओछी है?
संभव ही नहीं है।
तो किसी को भी कैसे नहीं है पता लगेगा। और छोड़िए मतलब और ये और ये नहीं कैसे पता लगेगा कि ये जाने के बाद हंगामा कितना होगा, कितनी मार पड़ेगी उसके बाद, ये क्यों नहीं पता लगेगा किसी को?
सौरभ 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 जी, टेक्निकल बात यह है कि you can delegate the authority but responsibility always lies with you.
बिल्कुल सही, बिल्कुल सही।
आप अथॉरिटी को डेलीगेट कर सकते हैं, आपका आपका हैंडल कोई और कर सकता है, लेकिन रिस्पॉन्सिबिलिटी अंतिम में आप ही की पड़ेगी। आप अपने मातहत को जिसको भी आप डेलीगेट करते हैं, मेरे बदले ये काम कर देना, लेकिन जिम्मेदारी आपको खुद ही लेनी पड़ती है। यदि गलत होता है तो आप पकड़े जाएंगे। इसलिए इस पूरे मामले में, पूरे प्रकरण में जो जिम्मेदारी बनती है वो सुप्रिया श्रीनेत की ही बनती है। और इसमें कोई दो राय नहीं है कि इतना बड़ा ऐसा ट्वीट बिना उनकी जानकारी में हुआ होगा, ऐसा मानने का कोई आधार बनता नहीं है। मुझे लगता था इस इनके लिए बेहतर ये था कि जो ये दाएं बाएं की जो सफाई आ रही है कि मेरा हैक कर लिया गया, कोई पैरोडी अकाउंट से उठा लिया गया, ये सारी चीज़ें जो है ये वैसे ही है जैसे अरविंद केजरीवाल जो है वो बहाने बना रहे थे। बहुत बेहतर शालीनता ये होती कि हमसे गलती हुई है, हम माफ़ी मांगते हैं, ये हमसे ऐसा नहीं हमको करना चाहिए था। कई बार ऐसा होता है कि आप बातचीत के तेवर में तो ये सब चीज़ें निकल जाती हैं, लेकिन जब आप टिप्पणी लिखते हैं तो जानबूझ करके आप अपमानित करने के लिए लिखते हैं। और वैसे में ये चूंकि अभी जो सफाई आ रही है इसलिए क्योंकि ये चीज़ें कांग्रेस पर भारी पड़ गया, इसलिए भारी पड़ गया कि आपने एक महिला को अपमानित किया। और सुप्रिया श्रीनेत आज के दिन में राहुल गांधी की जो क्लोज टीम है उसके बहुत करीबी हैं, तो स्वाभाविक है कि इसका रिफ्लेक्शन पार्टी के नेतृत्व पर भी पड़ता है।
हम्म, पूरा सोशल मीडिया देखती है वो।
स्वाभाविक पूरे वो पूरी सोशल मीडिया की हेड है, मा, मामूली बात नहीं है। जिस प्रकार से उनका राइज हुआ है कांग्रेस पार्टी के अंदर, बहुत सारे उनके आ, उनके अपने भी प्रतिस्पर्धी जो होते हैं वो बहुत लाइक नहीं करते होंगे। जो ऐसी स्थिति में उनके लिए बेहतर होता कि वो एकाएक माफी मांग ली। मजेदार बात यह है कि जिस मृणाल पांडे को लेकर के ये माना जाता था कि बड़े शालीन हैं, बड़े बड़े जिसको कहते हैं सुसंस्कृत महिला, लेकिन नहीं नहीं
मैं जरा बता देता हूं दर्शकों को क्योंकि वो दिखाया नहीं हमने क्या है। मृणाल पांडे जी बहुत सीनियर जर्नलिस्ट रही हैं। आ, उन्होंने जो मैं सर कॉन्टेक्स्ट बता रहा हूं केवल, आ, एक ट्वीट हुआ उसमें लिखा गया कि मंडी से ही क्यों कंगना रनौत को टिकट दिया गया बीजेपी के द्वारा। उस पर मृणाल पांडे ने ऊपर लिखा शायद यूं कि मंडी में ही सही भाव मिलता है। ये था उन्होंने एग्जैक्टली लिखा था। जी।
देखिए देखिए आप ये तो सबको जानता था कि वो कांग्रेस के बड़ी करीबी हैं, लेकिन कोई इतना वरिष्ठ, लेकिन माना जाता था कि थोड़ा थोड़ा सा कम से कम न्यूट्रल बातें भी करते हैं, लेकिन आज ये बहुत साफ साफ बता रहे हैं कि आप कांग्रेस के कैंपेन के हिस्से बन गए हैं और जो कुछ भी उनके उनकी जो इज्जत प्रतिष्ठा थी उन्होंने धूमिल कर लिया है इस ट्वीट के बाद से।
जी जी ठीक। समीर जी, मेरा तो सवाल यह है कि जो अभी विजय लक्ष्मी बता रही थी, अगर आदमी पकड़ लिया है आपने किसने किया है तो आप एक्शन क्यों नहीं लेते उसके खिलाफ? अगर सुप्रिया श्रीनेत वाकई जो कह रही है सच है, किसी और ने किया, उनको उनको नहीं मालूम था, तो जिसने किया आप उसको रिपोर्ट करो।
देखिए, सुप्रिया श्रीनेत पूरा सरासर झूठ बोल रही है। आज की तारीख में नए सॉफ्टवेयर आ गए कि अगर आपका सोशल हैंडल अकाउंट को तीसरा ऑपरेट कर रहा है, आपकी टीम ऑपरेट कर रही है, तो उसमें वीडियो और कोई फोटो अपलोड हो रहा होगा तो पहले आपके पास उसका एक्सेप्टेंस के लिए आएगा, आप अप्रूव करोगे तभी वो लोड होगा। कीवर्ड आता है उसके अंदर, उसके बिना वो अप्रूव होता नहीं, सिर्फ कंटेंट जा सकता है, फोटो और वीडियो अगर जाना होगा तो बिना अप्रूवल के आपके जा नहीं सकता। ये सारे बड़े लोग इंप्लीमेंट करते हैं। मुझे लग रहा है जब सुप्रिया श्रीनेत ने इस तरह की हरकत कर दी है तो जयराम रमेश ने क्या माफी मांगी? जयराम रमेश तो इससे सीनियर है, सोशल मीडिया देखते हैं, उन्होंने माफी मांगी क्या?
जो पूरे मीडिया के हेड है।
पूरे मीडिया के जयराम रमेश है, उन्होंने माफी मांगी, सबसे पहले उन्हें माफी मांगना चाहिए थे। क्या कांग्रेस ने सुप्रिया श्रीनेत को शोकॉज नोटिस इश्यू किया है कि ये कैसे हुआ है? क्या जिस
नहीं, कांग्रेस कल से कल से कंगना रनौत के पुराने वीडियो घुमा रही है जिसमें उन्होंने एक उर्मिला मातोंडकर के खिलाफ एक एक सेक्सिस्ट टिप्पणी की थी।
ये बेशर्मी है ना, ये ये कांग्रेस की बेशर्मी है। आप इतनी घटिया हरकत कर रहे हो, उसके बाद आप उसे डिफेंड करने की कोशिश कर रहे हो। क्या राहुल गांधी ने इसके अंदर माफी मांगी है? मुझे लगता है कांग्रेस का मूल चरित्र है, कांग्रेस के जो नेता रहे हैं उनका जो चरित्र रहा है इसी तरीका रहा है। और सुप्रिया श्रीनेत को उन्हीं नेताओं के साथ रहकर इस तरह की हरकतें करना, एक महिला होकर एक महिला पे इस तरह की हरकत कर रही है और उसके बाद उसे डिफेंड कर रही है कि मेरी टीम से हुआ है, जिसके हुआ क्या उसके खिलाफ कोई कार्रवाई की है, उसको निकाला है, उसका नाम सार्वजनिक किया है। सुप्रिया श्रीनेत बताया कि मेरे टीम से इस व्यक्ति ने किया था, इसे अब सोशल मीडिया टीम से निकाल दिया गया है।
ठीक है,
मुझे लगता है ये बिना सुप्रिया श्रीनेत की अनुमति से नहीं हुआ है। अब जब सुप्रिया श्रीनेत को लगा है कि अब ये भारी पड़ रहा है पार्टी के ऊपर मुझे, तो वो उसके लिए दस दस एक्सक्यूज ढूंढ रही है।
ठीक,
मुझे लग रहा है देश की जनता जानती है कांग्रेस के चरित्र को।
सर ब्रेक ब्रेक ब्रेक।